Welcome to Aliyar vlog में स्वागत है। तो दोस्तों इन बच्चों ने प्रोग्राम रखा है, क्या रखा है मुझे बताया नहीं है, बट मेरे को बोला है आप मेरे साथ चलिए, तो मैं इनके साथ जा रहा हूँ। तो फाइनली हम लोग पहुँच चुके हैं। जब मदरसा में मैं आया तो देखा कुछ लड़के जो वहाँ बैठे थे, तो बता रहा भैया हम लोग ख्वाजा बाबा का डेग चढ़ाना चाहते हैं। तो हम बोले ठीक है भाई चलो। तो इन लोगों को मैं साथ देना, काफ़ी प्यारा बच्चा है। और फाइनली हम लोग बाज़ार निकल चुके हैं और काफ़ी ठंड है बट और मार्केट से सामान लेके तो आ ही गया हूँ, बट मार्केट के मैं वीडियो नहीं बना पाया। और काफ़ी मेहनत से बच्चे लगे हुए हैं, देख सकते हैं। वीडियो को लास्ट तक देखें, काफ़ी इंटरेस्टिंग और कॉमेडी के साथ भरा हुआ है। देखिए काफ़ी हौसला भाई, ऐसे होना चाहिए। तो फाइनली मार्केट जा रहे थे तो उस टाइम मैं रिकॉर्ड नहीं कर पाया, तो फिर मैं वापस जोड़ा हूँ मैं इसको। तो फाइनली चावल तो ला ही लिया हूँ। और इन लोगों को बनाने का मन था, क्या बोलते हैं उसको, जर्दा। तो जर्दा के लिए तैयारी हो रहा है, देख सकते हैं। मैं चावल को और चावल को फाइनली हम लोग डाल दिए हैं। और इधर देख सकते हैं ड्राई फ्रूट काट रहे हैं बच्चे लोग। ये पता नहीं क्या है, क्या नाम है इसका मालूम है, कमेंट में बताइएगा। और फाइनली अब लगभग तैयार होने ही वाला है जर्दा। बच्चा में काफ़ी हौसला और उमंग होना ही चाहिए भाई। और लोग संस्कृति को भूलते जा रहे हैं, लेकिन अभी भी कुछ लड़के बच्चे हैं जो मतलब अपना संस्कृति को नहीं भूले हैं। और देख सकते हैं काफ़ी हौसला हौसला होना चाहिए। और काफ़ी छोटे छोटे बच्चे हैं, मैं भी साथ दिया हूँ इन लोगों को। और काफ़ी प्यार से बुलाए थे कि चलिए भाई, तो हम आए थे। और देख सकते हैं अभी इसमें दूध डाला जाएगा। पहले इसमें फॉर्चून ऑयल डाला और फिर इसमें क्या डालें, दूध डाला जाएगा। दूध के बाद इसमें फाइनली हो चुका है। और इसमें रंग डाल दिया गया, ड्राई फ्रूट है, ड्राई फ्रूट डाल दिया गया। और जो भी ड्राई फ्रूट है इसमें मिलाया, मिक्सिंग किया जा रहा है। और देख सकते हैं और काफ़ी बच्चे लगे हुए हैं, चार पांच बंदे हैं और बच्चे बच्चे हैं, लेकिन खुशी इन लोग का मैं बता नहीं सकता भाई। अगर वीडियो पूरा देखेंगे समझ में आएगा। और काफ़ी खुश है बच्चे लोग, तो देख सकते हैं। वीडियो में बने रहें। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ऑन कर दे ताकि आने वाला जो वीडियो है उसका नोटिफिकेशन आपको पहले मिले। तो चेरी, इसको क्या बोलते हैं, चेरी, तो चेरी डाल रहे थे। और डेग तो बन करके तैयार हो चुका है फाइनली।
और अभी हम लोग इसको तकसीम करेंगे, सबके यहाँ इसको तबर्रुक को बांटेंगे और अभी थैली में इसको पैक करेंगे और सबको तकसीम कर दिया जाएगा। तो ये फातिहा होगा, फिर हम फूल को वहाँ पर दे दिए हैं।
तो फूल वो फूल को लाया जाता है इस पर तो डाल दिए और फातहा के लिए और थोड़ा सा जर्दा निकाला जा रहा है। तो फाइनली <clears throat> फातिहा हो गया और पैकिंग भी पैकिंग भी हो गया। तो हम लोग चलिए गांव में कुछ बड़े बुजुर्ग हैं उनको दे करके आते हैं और बच्चों को भी देंगे, जितने भी गरीब है कुछ भी है सबको बा तकसीम करेंगे। और ये जो है हम लोगों के लिए है, काफ़ी प्यार और प्यार भरा, बहुत अच्छा लगता है ऐसे लोग साथ में बैठ के खाना और काफ़ी अच्छा लग रहा है। आप कैसा लगा है कमेंट करके बताइएगा। और देख सकते हैं साफ़ सफाई का भी हम लोग ध्यान रखे हैं। तो फाइनली जहाँ पे तैयार हुआ था जर्दा वगैरह, तो इन सबों को साफ़ सफाई करके पानी मार के।